राधे राधे, भगवान की कृपा से आप सब अच्छे होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी मंदिर के कुछ नियम। अगर हम मंदिर को नियम से बनाते हैं या उसमें मूर्तियां रखते हैं तो हमारे घर में सुख समृद्धि आती है और हमारे घर में तरक्की होती है। पहले है कि मंदिर को कभी भी रसोई घर में नहीं रखना चाहिए, ना ही मंदिर को सीढ़ियों के नीचे बनाना चाहिए। ये बहुत बड़ा दोष होता है और इससे हमें आर्थिक तंगी होती है और घर में बीमारियों का आगमन होता है। और हमें मंदिर को कभी भी अपने बेडरूम में सोने वाले कमरे में नहीं रखना चाहिए। अगर कोई बहुत ही प्रॉब्लम है जगह की, या कई लोग आर्थिक पक्ष से बहुत ही कमज़ोर होते हैं, उनके पास एक ही कमरा होता है, तो मंदिर को बहुत किसी ऊंचे स्थान पे लगा देना चाहिए और उसके आगे एक पर्दा बनाकर लगा देना चाहिए, ताकि रात को सोने से पहले उस पर्दे से मंदिर को बिल्कुल ही ढक देना चाहिए। और मंदिर को कभी भी गंदा नहीं रखना चाहिए। मंदिर की मूर्तियां और भगवान के कपड़े हमेशा ही साफ सुथरे होने चाहिए। मंदिर की जो पढ़ने वाली किताबें हैं, कथा या आरती संग्रह, दुर्गा स्तुति, हनुमान चालीसा, वो कभी भी कटे फटे नहीं होने चाहिए और ना ही ये किताबें बिखरा के रखनी चाहिए। इन्हें किसी लाल कपड़े में लपेट के रखना चाहिए। अगर मंदिर की पढ़ने वाली किताबें, कथा की या आरती संग्रह कटी फटी होती हैं या बिखरी होती हैं, इससे बच्चों की पढ़ाई पे असर होता है। बच्चे कभी भी पढ़ने में सशक्त नहीं हो पाते, वो हमेशा ही पढ़ाई में कमज़ोर रहते हैं। इसलिए मंदिर की किताबों को सहेज कर लाल कपड़े में लपेट कर रखना चाहिए। और मंदिर में पूजा के फूल, बत्ती, धूप जली हुई, ये कभी भी इकट्ठे करके नहीं रखने चाहिए। ये नेगेटिविटी फैलाते हैं। इन्हें समय समय पर या तो पृथ्वी में गड्ढा खोदकर उसमें दबा देना चाहिए या फिर कहीं पानी में प्रवाह कर देना चाहिए। इसे इकट्ठे करके नहीं रखना चाहिए, इससे घर में नेगेटिविटी फैलती है। और मंदिर में कभी भी खंडित मूर्तियां नहीं रखनी चाहिए, ना ही कथा की किताबें फटी हुई रखनी चाहिए। इन्हें या तो किसी मंदिर में रखाना चाहिए या अगर मिट्टी की मूर्तियां हैं तो उन्हें पानी में प्रवाह कर देना चाहिए। वो खुल के मिट्टी ही बन जाती हैं और नदियों में नीचे फिर बैठ जाती हैं। इससे नदी को कोई भी नुकसान नहीं होता, ना ही पानी में कोई गंदगी फैलती है। और जो फटी हुई किताबें हैं उसे किसी मंदिर में रख के आ जाना चाहिए।
और मंदिर में सुबह शाम घी का दीपक अवश्य ही जलाना चाहिए और भगवान को भोग भी अवश्य ही लगाना चाहिए। और मंदिर में कभी भी तीन शालिग्राम, तीन लड्डू गोपाल और गणेश जी की तीन मूर्तियाँ कभी भी नहीं रखनी चाहिए। ये हमें कोई शुभ परिणाम नहीं देती हैं। इसलिए मंदिर में जो मूर्तियाँ हैं वो कम रखनी चाहिए ताकि हम अच्छी तरह उनकी पूजा कर सकें और उन्हें नैवेद्य का भोग भी लगा सकें। और भगवान को कभी भी सूखे हुए फूल अर्पित नहीं करने चाहिए। हमेशा अपने घर के गमले से लेकर ही फूल अर्पित करने चाहिए। किसी पड़ोसी के घर से अगर हम तोड़कर फूल भगवान को चढ़ाते हैं तो उसका हमें कोई फल नहीं मिलता। इसलिए या तो अपने घर में ही फूलों के गमले रखने चाहिए या फिर बाज़ार से खरीद कर फूल लाके ही भगवान को चढ़ाने चाहिए, उसका ही हमें फल मिलता है। और जैसे फूलों की सुगंध फैलती है, उसी तरह भगवान फिर हमारे घर में भी खुशियाँ देते हैं। और कभी भी अपने घर के मंदिर में कोई गंदा आसन या कपड़ा बिछाकर नहीं रखना चाहिए। हमेशा लाल या पीले रंग का आसन ही भगवान को देना चाहिए और आसन या तो नया होना चाहिए या धोकर साफ सुथरा करके ही बिछाना चाहिए। इससे भगवान बहुत ही प्रसन्न होते हैं और हमारे घर में खुशियों का आगमन होता है। इस तरह से हमें अपने घर के मंदिर में इन बातों का ध्यान रखना चाहिए और मंदिर को कभी भी जूठे हाथों से स्पर्श नहीं करना चाहिए। हमेशा साफ हाथ करके ही मंदिर के सामान को या मूर्तियों को छूना चाहिए। अगर हम गंदे हाथों से भगवान का स्पर्श करते हैं तो इसका हमें बहुत ही दोष लगता है और हमारे जीवन में होने वाली तरक्की रुक जाती है। इस तरह से हमें अपने घर के मंदिर का ध्यान रखना चाहिए और इन बातों का ध्यान रखना चाहिए। अगर हम इन बातों का ध्यान रखते हैं तो हमारे घर में सुख समृद्धि आती है और माँ लक्ष्मी कृपा करती है। जय माता दी।